नमस्कार दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करते हैं हम अपनी गेहूं की फसल को बढ़ते तापमान से कैसे बचाएं। वैसे तो गेहूं की फसल के लिए सबसे अच्छा तापमान 20 से 25 डिग्री है, जो गेहूं की अच्छी पैदावार के लिए सबसे अच्छा तापमान है। लेकिन आजकल कई इलाकों में देखा गया है 30 से 34 डिग्री दिन का तापमान पहुंच रहा है, शाम को वापस ठंडा होता है या कभी-कभार मौसम नॉर्मल हो जाता है। तो ये सारी चीज़ हमारी फसल में स्ट्रेस बढ़ाने का काम करती है। इसके साथ ही अगर आपकी फसल पोस्ट एंथेसिस स्टेज में है, जिसमें गेहूं में दूध से दाना बनने का काम चल रहा होता है, तो इस समय पर अगर तेज़ हवाएं चलती हैं तो जिसकी वजह से हमारे गेहूं के दाने महीने बारीक रह जाते हैं, जिसकी वजह से हमें पैदावार में काफ़ी ज़्यादा गिरावट देखने को मिलती है। इसी वजह से हमारे कृषि वैज्ञानिक रिकमेंड करते हैं कि आप गेहूं की बुआई अक्टूबर के आखिरी हफ्ते में या फिर नवंबर के पहले हफ्ते में कर दें, जिससे आपको अच्छी पैदावार देखने को मिलेगी। जिससे गेहूं में अगर टेम्परेचर बढ़ता है तो उस समय तक आपकी फसल में दाने पड़ जाएं और बढ़ते तापमान का असर आपकी गेहूं की फसल में ना के बराबर हो। कई सारे किसान भाई बात करते हैं कि हमें गेहूं की फसल आगे चलकर छोड़नी पड़ेगी क्या, तो गेहूं को हमें छोड़ना नहीं है, केवल हमें अपना माइंडसेट चेंज करना है। हम गेहूं की केवल अगेती बुआई करें और अगेती बुआई हमें अच्छी पैदावार बनाकर देगी। क्लाइमेट चेंज का असर पूरी दुनिया में देखा जा रहा है और ये आगे चलकर और ज़्यादा व्यापक रूप लेगा। बढ़ते तापमान को रोकना हमारे हाथ में नहीं है, ना ही हमारे हाथ में जलवायु परिवर्तन है, लेकिन कुछ चीज़ों का ध्यान रखकर हम अपनी गेहूं की फसल से अच्छी पैदावार ले सकते हैं। तो इस समय पर अचानक से एकदम तापमान बढ़ गया है या फिर आजकल तेज़ हवाएं चल रही हैं, जिसकी वजह से हमारी गेहूं की फसल में काफ़ी ज़्यादा नुकसान देखने को मिलेगा। तो आपको इस समय पर अपने खेत में नमी को कम नहीं रहने देना है, नमी की मात्रा को आपको पूरा रखना है, जिसकी वजह से आपके दाने पतले नहीं होंगे। आपने देखा होगा पिछली बार आपकी गेहूं की फसल के कुछ दाने जैसे जीरा हो गए, तो उस कंडीशन में आपका गेहूं नहीं पहुंचेगा। अगर आप इस समय पर अपनी खेत में नमी की मात्रा को बरकरार रखते हैं तो उसकी वजह से आपके खेत का टेम्परेचर मेंटेन रहेगा, जिसकी वजह से आपकी गेहूं की फसल में तेज़ हवाएं या फिर बहुत ज़्यादा तापमान होने पर भी गेहूं की फसल को ज़्यादा नुकसान नहीं होगा। इस समय पर अक्सर देखा जाता है कई सारे किसान भाई हमारे गेहूं की फसल में बालियां निकलने के बाद केवल एक सिंचाई करते हैं, या फिर ऐसे किसान जिनकी खेत की भारी मिट्टी है वो अक्सर पानी से बहुत ज़्यादा डरते हैं इस समय पर। तो इस समय पर हमें अपनी गेहूं की फसल में नमी को बिल्कुल भी कम नहीं रखना है, जिसकी वजह से बढ़ते तापमान या फिर तेज़ हवाओं का दुष्प्रभाव हमारी फसल पर कम होगा। अब दूसरे तरीके की बात करते हैं। दूसरा तरीका है आप अपनी गेहूं की फसल में पोटेशियम नाइट्रेट का स्प्रे करें। इस समय पर आपका गेहूं मिल्किंग स्टेज में है, तो इस समय पर दूध से दाना बनने का टाइम है। तो अगर इस समय पर हम पोटेशियम नाइट्रेट देते हैं तो हमारी गेहूं की फसल में दाने वजनदार होंगे, दाने मोटे होंगे, दानों का भराव अच्छे से होगा और ज़्यादा चमकदार दाने होंगे। कई बार अक्सर गेहूं में देखा जाता है बीच में तो गेहूं अच्छे से भर जाएगा, लेकिन ऊपर से और नीचे से गेहूं अच्छे से भर नहीं पाता। तो अगर इस समय पर आप पोटेशियम नाइट्रेट का स्प्रे करते हैं तो आपकी गेहूं की फसल में अच्छे से बालियां भर पाएंगी। अगर हो सके तो आप इस समय पर तेरह जीरो पैंतालीस का छिड़काव करिए, जिसमें आपको यूरिया भी मिल जाएगा और पोटास भी मिल जाएगी। इन दोनों चीज़ों की इस समय पर काफ़ी ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है और ये दोनों चीज़ें इस समय पर आपकी फसल में टॉनिक का काम करती हैं, जिसकी वजह से इस समय पर हमें गेहूं की फसल से अच्छी पैदावार मिल पाएगी। ये तो हो गई दो चीज़ें। अब तीसरी चीज़ की बात करते हैं। तीसरी चीज़ है हमारी इस समय पर सैलिसिलिक एसिड का स्प्रे करना। अब जो किसान भाई सैलिसिलिक एसिड को नहीं समझते हैं उन्हें हम बता दे रहे हैं, सैलिसिलिक एसिड का इस समय पर काम आपकी फसल को स्ट्रेस से दूर कर कर अच्छी पैदावार को देना है। इस समय पर आपकी गेहूं की फसल में दिन का तापमान ज़्यादा होता है या रात का तापमान कम होता है, तो इसकी वजह से हमारी फसल स्ट्रेस में आती है। अगर आपके पौधे स्ट्रेस में आते हैं तो पैदावार लाजमी ही कम होगी। तो इस समय पर सैलिसिलिक एसिड का मेनली काम होता है आपकी फसल को स्ट्रेस से दूर करना। इसके साथ ही फसल को पकते समय कई तरीके के अन्य स्ट्रेस होते हैं, तो कई सारे स्ट्रेस को दूर करना सैलिसिलिक एसिड का काम होता है। अगर आपकी गेहूं की फसल में बालियां निकलते समय बहुत ज़्यादा टेम्परेचर हो रहा है या फिर किसी भी तरह के स्ट्रेस से निपटने के लिए अगर आप इसका स्प्रे करते हैं तो आपकी गेहूं की फसल में उत्पादन बरकरार रहता है। तो दोस्तों, जलवायु परिवर्तन से लड़ना हमारे हाथ में नहीं है, केवल हम जलवायु परिवर्तन से अपनी फसल को बचा सकते हैं। तो दोस्तों, ये तो रही कुछ ऐसी चीज़ें जिन्हें अपनाकर हम अपनी गेहूं की फसल में बढ़ते तापमान या फिर किसी भी तरीके की स्ट्रेस से अपनी फसल को बचा सकते हैं और इस समय पर हम इन चीज़ों का उपयोग करके अच्छी पैदावार ले सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा हो तो एक लाइक करिए, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करिए। जय किसान।